अगर आप जानना चाहते हैं कि मार्च मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज़ होंगी, क्या आपकी एनर्जीज़ होंगी, कैसे छोटी छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप मार्च मंथ में अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि मार्च 2023 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Pisces, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है क्वीन ऑफ कप्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या मार्च स्टार्टिंग में आप कहीं इमोशनली किसी स्पेसिफिक चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही लो फील करते हुए दिख रहे हैं। कुछ Pisces के लिए लिटरली मूड स्विंग्स रह सकते हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि आप ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं। और देखिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस होंगे, लेकिन यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स के नीचे फॉरगिवनेस का कार्ड कहता है कि कोई गलती पीछे या तो आपसे हुई या आपके Partner से हुई, उसके ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और कहीं या तो माफ़ी देना चाह रहे हैं या फिर अपने Partner से एक माफ़ी चाह रहे हैं। तो देखिए ओवरऑल के लिए फॉरगिवनेस से रिलेटेड एक सोच आपके मन में रह रही है और इसी से ही रिलेटेड कहीं इमोशनली आप लो फील कर रहे हैं या मैं कहूँगी इमोशनली बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं। फिर से देखिए अगर आपसे गलती हुई है तो आप माफ़ी मांगना अपने Partner से चाह रहे हैं और अगर आपके Partner से गलती हुई है तो आपको ऐसा लग रहा है कि भाई उनको माफ़ी मांगनी चाहिए। कहीं ओवरऑल चीज़ों को रिजॉल्व करने पे, सॉल्व करने पे आपका फोकस रह रहा है। यहाँ पे देखिए स्पिरिचुअल मैच्योरिटी का कार्ड भी इसी चीज़ को और कंफर्म करता है कि बहुत ही मैच्योरिटी के साथ आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। I don't know आप इस कार्ड को कितना देख पा रहे हैं। इसमें ये जो कपल है वो बहुत ही एक दूसरे के करीब है और कहीं माउंटेन देखिए प्रोग्रेस, ग्रोथ को रिप्रेजेंट करता है और माउंटेन का रास्ता भी बहुत ब्यूटीफुल है और ऊपर भी देखिए बहुत एक ब्यूटीफुल सी लाइट है। तो कहीं ये कार्ड कहता है कि आप एक दूसरे के व्यू पॉइंट को समझ के, अंडरस्टैंडिंग, कंपैशन के साथ, अगेन मैच्योरिटी के साथ अपने Partner के साथ आगे बढ़ना चाह रहे हैं। ओवरऑल के लिए ग्रोथ, एक प्रोग्रेस चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज भी द हैंगमैन का कार्ड कहता है कि आप कुछ कॉम्प्रोमाइजेस, एडजस्टमेंट्स या तो कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। कहीं चीज़ों को डिफरेंट यू नो नज़रिए से भी देखना चाह रहे हैं, समझना चाह रहे हैं। एंड देखिए आपको मन ही मन बहुत एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग हो सकती है कि आपके Partner ही आपके सोलमेट हैं, आपके Partner के साथ कोई ना कोई तो आपका पास्ट लाइफ का कनेक्शन है, कोई ना कोई तो बहुत स्ट्रॉन्ग एक कनेक्ट है। लेकिन देखिए इन सब चीज़ों के बावजूद भी, या फिर मैं ये कह सकती हूँ कि एंड मार्च में आप कहीं बहुत ही लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। आप हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करते हुए, हर चीज़ के अगेन एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस को समझते हुए ही एक्शन इनिशिएटिव ले रहे हैं। तो फिर से देखिए हम यहाँ पर ऐसा भी कह सकते हैं Pisces कि मार्च मंथ में आपकी एनर्जीज में एक शिफ्ट आ रहा है या फिर एक ट्रांजिशन सा रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ मार्च स्टार्टिंग में बहुत इमोशनल, बहुत सेंटिमेंटल हो रहे हैं, वहीं मिड मार्च में हो सकता है इसी से ही रिलेटेड कुछ कॉम्प्रोमाइजेज, एडजस्टमेंट्स आप कर रहे हैं, लेकिन एंड मार्च के लिए थोड़ा सा लॉजिकली आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। और देखिए कुछ Pisces को ऐसा भी लग सकता है कि जो भी आप कर रहे हैं वो फेयर होना चाहिए आपके Partner के लिए या फिर इस Relationship के लिए या फिर आपके लिए, और कोई डिसीजन, कोई चॉइस भी या तो ले रहे हैं या फिर लेना चाह रहे हैं। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज रहेंगी। देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं boundaries and four of pentacles, और ये दोनों ही कार्ड्स एक तरीके से बाउंड्रीज की ही बात करते हैं। कहीं फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड किसी चीज़ को बहुत टाइटली पकड़ने की बात करता है। ये सब Pisces के Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि अपनी इमोशंस, अपने फीलिंग्स, अपना सेंटिमेंट्स या फिर जो भी लव, प्यार, मोहब्बत उनके मन में आपके लिए है उसको वो बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं, यानी कि उतना शेयर नहीं कर रहे हैं, उतना एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है Pisces आपसे कोई बात हुई या फिर आपने उनको कुछ कह दिया, उस चीज़ को वो बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं। और देखिए आपकी यहाँ पे कार्ड्स में हमने फॉरगिवनेस का भी कार्ड देखा था, तो हो सकता है कि कुछ गलती पीछे आपसे हुई, उनसे हुई, वो उसी को ही बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं। कुछ Pisces के लिए ये भी रह सकता है, कुछ के लिए कोई आदत हो सकती है, अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको बहुत टाइटली उन्होंने पकड़ा हुआ है। एक रिजिड फिक्सेटेड एनर्जीज भी उनकी तरफ से Pisces कहीं कुछ टाइम से या मार्च स्टार्टिंग में रहती हुई दिख रही हैं, और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी एक बाउंड्री बनाते हुए दिख रहे हैं, कहीं you know अपने आप को लिमिट कर रहे हैं, अपने आप को रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं। अगेन देखिए बाउंड्रीज का कार्ड भी कहता है कि खुल के नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं अपनी फीलिंग्स को, इमोशंस को, लव को।
एंड देखिए यिंग यांग का कार्ड कहता है कि एक बैलेंस वो लाना चाह रहे हैं। उनको ऐसा लग सकता है कि कोई चीज़ बहुत ज़्यादा हो रही है या फिर बहुत कम हो रही है और उसकी वजह से इश्यूज़ और मसले रह रहे हैं, और इसी में ही अगेन एक बैलेंस वो लाना चाह रहे हैं। बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं। कुछ Pisces के Partner के लिए हो सकता है कि एक स्टेबिलिटी, एक कमिटमेंट भी या तो चाह रहे हैं या फिर दे रहे हैं, नहीं तो ओवरऑल के लिए देखिए काफ़ी प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक होके वो चीज़ों को डील कर रहे हैं। और देखिए ओवरऑल के लिए ही कहीं मार्च मंथ में Pisces आपके Partner उतने एक्शंस, उतने इनिशिएटिव्स नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। हालांकि देखिए एंड मार्च के लिए यहाँ पे डेटिंग का कार्ड कहता है आपसे मिलना चाह रहे हैं, आपसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं, आपके साथ डेटिंग पे जाना चाह रहे हैं, बहुत इंटरैक्शंस, बहुत एक you know बातचीत करना चाह रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए फोर ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी इमोशनली थोड़ा सा लो भी फील करते हुए दिख रहे हैं। एंड हो सकता है कि अगर आप उनको कोई चीज़ ऑफ़र कर रहे हैं तो उसके लिए भी वो आपको मना कर रहे हैं। इतने ओपन कहीं जो भी आप कह रहे हैं, कर रहे हैं, चाह रहे हैं, उसके लिए मार्च मंथ में Pisces आपके Partner नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। एंड अब देखते हैं Pisces की मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मार्च मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है मैनिफेस्टेशन, और ये कार्ड कहता है कि आप दोनों ही इस Relationship को, एक दूसरे को अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए बहुत एक इमेच्योर एनर्जीज आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की रह रही हैं। एक माइनर फ्रस्ट्रेशन, एक माइनर इरिटेशन भी रहती हुई दिख रही है। एंड कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि काफ़ी ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड कम्युनिकेशन आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक कर रहे हैं, और क्यूरियस कुछ Pisces या फिर उनके Partner रहते हुए दिख रहे हैं। थोड़ा सा एक जासूसी वाली एनर्जीज भी अगेन आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की रह रही हैं। मिड मार्च के लिए यहाँ पे नाइन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक लव, प्यार, मोहब्बत इस Relationship में रह रहा है, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि आप दोनों ही एक दूसरे के लिए लव, प्यार, मोहब्बत महसूस कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ एक मिसिंग फीलिंग भी है और इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन डीपर लेवल के लिए वर्दीनेस का कार्ड कहता है सेल्फ को आप दोनों ही किसी ना किसी लेवल पे प्रायोरिटाइज करना चाह रहे हैं, या फिर आपके Partner की ज़्यादा ये एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे उनको ऐसा लग रहा है कि भाई सेल्फ बहुत इंपॉर्टेंट है, सेल्फ लव बहुत इंपॉर्टेंट है, सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और उस पर काफ़ी फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और इसीलिए देखिए एक लव, प्यार, मोहब्बत आप दोनों के बीच में रहने के बावजूद भी एक मिसिंग सी फीलिंग मिड मार्च में या मार्च मंथ में रह सकती है। एंड देखिए एंड मार्च के लिए यहाँ पर सेक्रेड वुमेन का कार्ड अगेन एक हेल्दी बाउंड्रीज़ की बात करता है, सेल्फ रिस्पेक्ट, सेल्फ लव को प्रायोरिटाइज करने की बात करता है, जो कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक करते हुए दिख रहे हैं। एंड यहाँ पे देखिए एम्प्रेस रिवर्स का कार्ड भी कहीं again self love, self respect की बात करता है। तो ये बहुत एक मार्च मंथ में Pisces आप लोगों के Relationship में रहता हुआ दिख रहा है। हालांकि देखिए एम्प्रेस रिवर्स का card over love, over care, over pampering, over you know एक दूसरे के लिए फील करने की भी बात करता है। तो कुछ Pisces के Relationship में ऐसी एनर्जीज भी एंड मार्च में रह रही हैं। लेकिन देखिए कितनी भी ऐसी एनर्जीज रहें, डीपर लेवल के लिए सेक्रेड वुमन का कार्ड कहता है कि एक सेल्फ रिस्पेक्ट, सेल्फ लव पे तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक फोकस कर रहे हैं। और कुछ Pisces के लिए देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि ओवरऑल ही कहीं worthiness, self esteem, self respect, self love, ये एक फोकस आप लोगों के Relationship में कहीं मार्च मंथ में रहता हुआ दिख रहा है। और इसी की वजह से हो सकता है कि छोटे-मोटे इश्यूज, मसले रह रहे हैं, या फिर अगर कोई गलती, कोई मिस्टेक आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक से हुई है तो उससे रिलेटेड कहीं चीज़ें उस लेवल पे रिजॉल्व नहीं हो रही हैं, उस तरीके से कहीं सॉल्व नहीं हो रही हैं, इसके बावजूद कि एक प्यार मोहब्बत आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए है। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए मार्च 2023 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।